मध्य प्रदेश का स्थापना दिवस Rewa कलेक्ट्रेट परिसर में धूमधाम से मनाया गया। नमस्कार, मैं अंजना, स्वागत है आपका the Khabardar news पे। तो आइए चलते हैं आज की मुख्य खबरों की ओर। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव 2023 की निगरानी के लिए निर्वाचन आयोग द्वारा सामान्य प्रेक्षक, व्यय प्रेक्षक और पुलिस प्रेक्षक तैनात किए गए हैं। नियुक्त प्रेक्षक Rewa मऊगंज जिले में पहुंचकर निर्धारित विधानसभा क्षेत्रों का भ्रमण शुरू कर दिया है। प्रेक्षक रोजाना सुबह 10 बजे से 11 बजे तक एक घंटे आम जनता से भेंट से भेंट करेंगे। Rewa में सिविल लाइन पुलिस ने इस महिला को चोरी की संदेह में हिरासत में लिया था। महिला की मौत होने पर पुलिस अधीक्षक विवेक सिंह ने मामले में मजिस्ट्रेटियल जांच का आदेश है। गत सोमवार दिवस 12 बजे की महिला को हिरासत में लेने के बावजूद सिविल लाइन पुलिस ने महिला रात भर थाने में रखा, जबकि महिला थाने 50 मीटर की दूरी पर है। मध्य प्रदेश का स्थापना दिवस Rewa Collectorate परिसर में धूमधाम से मनाया गया। 1 नवंबर 1956 में मध्य प्रदेश अलग राज्य बना था। मध्य प्रदेश को देश का हृदय भी कहा जाता है। हर वर्ष 1 नवंबर जिला प्रशासन मध्य प्रदेश स्थापना दिवस मनाता है। आज कलेक्टर की उपस्थिति में स्थापना दिवस मनाया गया। ध्वजारोहण कर कार्यक्रम की शुरुआत हुई। स्कूल के बच्चों ने मनमोहक सांस्कृतिक कार्यक्रम पेश किए। इस दौरान मध्य प्रदेश गान भी गाया गया। Bharatiya Janata Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष JPNadda अपने एक दिवसीय प्रवास पर 3 नवंबर को Rewa पहुंच रहे हैं। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अपने एक दिवसीय प्रवास पर चार विधानसभा में रथ सभा के साथ साथ जनसभा को संबोधित करेंगे। बताया गया है कि भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट पर प्रयागराज से त्योंथर विधानसभा पहुंचेंगे, जहां वे एक जनसभा को संबोधित करेंगे। सेमरिया विधानसभा के कांग्रेस प्रत्याशी Abhay Mishra के निज निवास सुमन वाटिका Rewa में ED का छापा पड़ने की बात कही गई है। पत्रकार वार्ता में उन्होंने कहा कि मुझे जेल जाने का डर नहीं है, लेकिन मेरे बच्चे जो लंदन में पड़े हैं, दून में पड़े हैं, उनके खिलाफ भी ED मामला बनाकर उन्हें जेल भेज देगी, जबकि उनका इससे कोई लेना देना नहीं है। मेरी कई कंपनियां हैं, हर कंपनी में मेरे बच्चे और पत्नी के नाम हैं, जबकि उनका इससे कोई लेना देना नहीं है। Rewa कलेक्टर एवं जिला दंडाधिकारी श्रीमती प्रतिभा पाल ने चौदह आदतन अपराधियों को जिला बदर के आदेश दिए हैं। पंद्रह आदतन अपराधियों द्वारा लगातार आपराधिक गतिविधियों में लिप्त रहने, मारपीट, गुंडागर्दी, गाली गलौज, अवैध शस्त्रों के उपयोग, लोगों को डराने धमकाने तथा अन्य आपराधिक कृत्यों के कारण यह कार्रवाई की गई है। बार बार समझाइश के बावजूद इन अपराधियों के आचरण में किसी तरह का सुधार नहीं हो रहा है। इनके कृत्यों से जनमानस में आतंक एवं भय व्याप्त है।
Rewa शहर में संचालित एक नशा मुक्ति केंद्र में युवक से हैवानियत का मामला सामने आया है। इलाज के लिए भर्ती युवक से डायरेक्टर अप्राकृतिक कृत्य कर रहा था। युवक के गुप्तांग में लाइटर भी डाला गया। हालत बिगड़ने पर युवक को संजय गांधी स्मृति चिकित्सालय में भर्ती कराया गया। युवक ने परिजन को पूरे घटनाक्रम की जानकारी दी। पुलिस ने केस दर्ज कर संचालक सहित पांच लोगों को गिरफ्तार कर जांच शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि इस हैवानियत भरे कृत्य की वजह से उसकी आंत फट गई थी। मुख्यमंत्री ShivrajSingh चौहान 2 नवंबर गुरुवार को सतना आएंगे और भाजपा प्रत्याशियों के पक्ष में चुनाव प्रचार करेंगे। वे यहां रात्रि विश्राम भी करेंगे और चुनावी समीकरण साधेंगे। निर्धारित कार्यक्रम अनुसार सीएम शिवराज 2 नवंबर को सागर, टीकमगढ़, निवाड़ी, छतरपुर और पन्ना जिले में चुनावी रैलियां, सभाएं करते हुए हेलीकॉप्टर से शाम 5 बजे सतना जिले के रैगांव विधानसभा क्षेत्र पहुंचेंगे। वे यहां भाजपा प्रत्याशी प्रतिमा बागरी के पक्ष में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। उज्जैन के पास उन्हेल में RedSandBoa प्रजाति का सांप मिलने हड़कंप मच गया। अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में सांप की कीमत करोड़ों रुपए बताई जाती है। इस कारण कुछ लोगों ने सांप को पकड़कर पुलिस और फिर वन विभाग को सूचित कर उन्हें सौंप दिया। हालांकि इस प्रजाति के सांप को देखने के लिए सड़क पर भीड़ लग गई। पीसीसी चीफ Kamalnath और पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह को जय वीरू कहने पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा ने तंज कसा है। कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी रणदीप सिंह सुरजेवाला द्वारा Kamalnath दिग्विजय सिंह को जयवीरू कहने पर वीडी शर्मा ने कहा, जयवीरू के बारे में कहना चाहता हूं, वे घोषित चोर थे। अगर इनमें Kamalnath को जो मिस्टर करप्शन नाथ की भूमिका में है, मिस्टर बंटाधार जो इस मध्य प्रदेश को दुरावस्था के दौर में ले गए थे। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं कुछ ऐसी ही बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.